एक चीज़ जो आपको एज ए इंसान पूरी तरह से बदल सकती है, वो एक चीज़ जो हमें बहुत छोटी सी लगती है लेकिन वो बहुत इम्पोर्टेंट है हमारी लाइफ में, वो है कि हमारी संगत कैसी है, हमारा फ्रेंड सर्कल कैसा है। ज़रूरी नहीं जिसके फ्रेंड सर्कल में कोई नशे करता है, कुछ करता है, लाइक लड़कों में ऐसा होता है ना कि यार इसका फ्रेंड सर्कल ना ऐसा है तो ये बुरा है। लेकिन लड़कियों के केस में, हाउसवाइफ के केस में कौन सा फ्रेंड सर्कल है जो सही नहीं है? अगर आपके फ्रेंड सर्कल में कोई इंसान बहुत नेगेटिव है और हर चीज़ में वो दूसरों की नेगेटिव चीज़ें देखता रहता है, तो कहीं ना कहीं उसका असर आप पे होगा। वहीं पे अगर आपके फ्रेंड सर्कल में कोई एक ऐसा इंसान है जो कि लाइफ में अपनी नेगेटिव चीज़ें देखता है, अपनी नेगेटिविटी देखता है, उसको सॉल्व करने की कोशिश करता है और उसका ज़्यादातर वक्त ना इसी चीज़ में जाता है कि खुद के अंदर की नेगेटिविटी ढूंढना और फिर अपने ऊपर काम करना, और कोई भी चीज़ वो शुरू करता है ना उसमें वो कामयाब होता है और आप उससे सीखते हैं चीज़ें। तो आपके फ्रेंड सर्कल में आपको किससे दूरी बना लेनी चाहिए? हाँ, आप एकदम से ऐसा नहीं कर पाएंगे, वो आपके लिए भी गलत रहेगा और सामने वाले को भी वो अजीब लगेगा। लेकिन यकीन मानिए, अगर कोई फ्रेंड सर्कल में आपका ऐसा है जो कि बिल्कुल मतलब दुनिया को, ज़िंदगी को बहुत ही नेगेटिविटी से देखता है, तो उसका असर आप खुद पे पाएंगे, चाहे वो आपका कोई फैमिली मेम्बर क्यों ना हो, लेकिन फैमिली मेम्बर से हम दूर नहीं हो सकते। लेकिन फ्रेंड सर्कल जो बिल्कुल ऐसा है उससे थोड़ा सा दूरी आपको बना लेनी चाहिए, क्योंकि आपकी लाइफ में जिसके भी साथ आप वक्त बिताते हैं, चाहे दस मिनट ही क्यों ना हो, वो आपका पूरा पर्सपेक्टिव चेंज हो जाता है। क्योंकि आपने देखा होगा, आप कोई भी टाइम, चाहे आप शॉर्ट्स में बिताते हो, किसी के साथ में बिताते हो, कोई फ्रेंड सर्कल है, फैमिली मेम्बर है, एक के साथ तो बातें करके आपको लगता है कि हाँ यार लाइफ में बहुत कुछ है करने को और हम बहुत कुछ अचीव कर सकते हैं। आपके मन में ना बड़ा उत्साह, पॉजिटिविटी, एनर्जी रहता है। और आप अगर सोचो उसके साथ कुछ मिनट बात करके आपको ऐसा लगता है, तो अगर आप उसके साथ डेली दस मिनट, पाँच मिनट जितना भी टाइम आप बिता रहे हैं, तो क्या आपको उसका पॉजिटिव इम्पैक्ट नहीं पड़ेगा? वहीं पे एक ऐसा इंसान है कि जिससे बात करके आपको लगता है, मतलब जो दूसरों की बुराई करने में ही मतलब उसको लगता है कि उसका जीवन है, कि मतलब उसको टाइम ही इसी चीज़ में पास होता है कि बस दूसरों की कुछ कमियां निकाल दे।
और आपको फिर पाएँगे कि आपकी आदत भी कुछ ऐसे ही बनती जा रही है। तो प्लीज़ अपने दिन का पाँच मिनट भी दे रहे हो, दस मिनट भी दे रहे हो, जितना भी टाइम दे रहे हो, चाहे कोई शॉर्ट्स देखते हो, चाहे किसी से मिलते हो, चाहे आपका फ्रेंड सर्कल है, वो वहाँ पे आप पॉजिटिव चीज़ें देखिए। आप यकीन मानिए वो पाँच मिनट, वो दस मिनट जितना भी आप बिता रहे हैं अपना, वो जब आप पॉजिटिव चीज़ों में बिताना शुरू करेंगे ना, तो आपके मन में जो ये खुद के प्रति सवाल रहते हैं ना, खुद के प्रति जो संदेह रहता है कि मैं क्या करूँ, ज़िंदगी में क्या है करने को, अब कुछ नहीं बचा, या फिर बस अब ऐसे ही कटेगी लाइफ, ऐसे ही सही है लाइफ, वो वाली चीज़ें नहीं आएँगी। यकीन मानिएगा, बहुत सारे लोग ना सिर्फ ज़िंदगी इसी वे में काट देते हैं कि यार बहुत कर लिया हमने तो अब अब बच्चे करेंगे। अरे नहीं यार, अगर बच्चे भी ऐसा ही सोचेंगे तो, अगर बच्चों की कंडीशन भी ऐसी ही होगी तो, तो फिर ये पीढ़ी दर पीढ़ी चलेगा। जैसे हम ये मान के बैठ जाएँ यार हमारी उम्र निकल गई, अब हम कुछ नहीं करेंगे, अब बच्चे करेंगे। हमारी मदर ने भी ऐसा सोचा होगा कि यार हमारी उम्र तो अब निकल गई है, अब बच्चे करेंगे, और आगे हमारे बच्चों की भी कुछ कंडीशन ऐसी हो जाए तो क्या वो सही रहेगा, या फिर ये सही रहेगा कि यार जितना भी वक्त है हमारे पास क्यों ना हम कुछ सही करें और हम कर सकते हैं, और हम अपने बच्चों को भी एक सीख दे सकते हैं कि उम्र चाहे कुछ भी हो, हम अपने सपनों को पूरा करने के लिए अपना हंड्रेड परसेंट दे सकते हैं। जब मैंने किसी भी जर्नी को स्टार्ट किया, चाहे मैंने एक जनवरी से यूट्यूब चैनल स्टार्ट किया या फिर मैंने अपना यूपीएससी की जर्नी को स्टार्ट किया, मेरे मन में सिर्फ एक ही बात थी, कोशिश करूँगी, सफलता मिलेगी तो बढ़िया, नहीं तो क्यों डरूं ज़िंदगी में क्या होगा, कुछ ना सही कुछ नया तजुर्बा होगा।